हेलो स्टूडेंट्स, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल TH_CLASSES पर। हमारा मोटो है वी टीच अचीव, यानी हम पढ़ाएं और आप सभी अपनी लाइफ में सक्सेस अचीव करें। लेकर आ गए हैं आप सभी के लिए एक और नई वीडियो जिसमें कि मैं आपको बताने वाली हूँ इंग्लिश 202 टेंथ वाले बच्चों के लिए, और साथ ही साथ ट्वेल्थ वाले बच्चे भी इसे देख सकते हैं कि आप अपने इंग्लिश का पेपर कैसे सॉल्व कर सकते हो और कैसे आप सिर्फ ग्रामर पोर्शन से 70% मार्क्स अपने यहाँ से बना सकते हो इंग्लिश के पेपर में। चाहे आपने अपनी लिटरेचर पढ़ी हो या ना पढ़ी हो, उससे आपको, अ, कोई वो नहीं होगा, लेकिन अगर आप लिटरेचर पढ़ते हैं तो 110% आपके 100 मार्क्स आने से कोई नहीं रोक सकता। बट एनीवेज, अगर आप लिटरेचर पढ़ने के अब आपके पास टाइम नहीं है या फिर आप किसी कारणवश नहीं कर पाए हो, कोई भी एक कारण है, सिर्फ आप ग्रामर पोर्शन से कैसे 70 मार्क्स ला सकते हो ये मैं इस वीडियो में बताने वाली हूँ। तो वीडियो में एंड तक ज़रूर बने रहिएगा क्योंकि यहाँ से आपके सारे डाउट्स इंग्लिश के पेपर से रिलेटेड आई थिंक सॉल्व होने वाले हैं। इसके अलावा आप सभी को पता है बाकी सभी सब्जेक्ट्स भी हमारे इम्पॉर्टेंट हैं और डेट शीट आ चुकी है थ्योरी एग्ज़ाम्स की, तो काफ़ी बच्चे बि-, बिल्कुल डरे हुए होंगे, लेकिन बिल्कुल डरने की ज़रूरत नहीं है। चैनल से जुड़े रहिए और अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर दो क्योंकि हमारे चैनल पर एग्ज़ाम की आपकी पूरी तैयारी होने वाली है, जिसमें कि हम आपको शॉर्ट ट्रिक्स बताने वाले हैं कि आप कैसे अपने पेपर अच्छे तरह करके अपने अच्छे मार्क्स ला सकते हो एग्ज़ाम में, वो भी सिर्फ हमारे साथ पढ़ के। थोड़ा सा आप समय निकाल के अपने लिए, अपने एग्ज़ाम्स के लिए थोड़ा सा समय निकाल लीजिए। उस वीडियो को पूरा बिल्कुल स्किप किए बिना देखिएगा, आपके सारे डाउट्स क्लियर हो जाएंगे। और वीडियो पसंद आने पर लाइक ज़रूर करिएगा, शेयर ज़रूर कर दीजिएगा अपने साथियों के साथ। चलिए स्टार्ट कर लेते हैं वीडियो। तो आज मैं इसमें बताने वाली हूँ इंग्लिश का सैम्पल पेपर आपका किस तरीके से आता है, तो मतलब आपका जो पैटर्न होता है इंग्लिश के पेपर पर का वो कैसे बनेगा आपका, ठीक है। तो कितने मार्क्स के कितने क्वेश्चन होते हैं, ये सारी चीज़ें हम देखने वाले हैं। इसके अलावा मैंने हिंदी का भी ऑलरेडी जो question paper है वो आपको सॉल्व करके दिखा दिया था, किस तरीके के आपका मतलब पैटर्न बनता है और कैसे कितने क्वेश्चन आते हैं। चलिए तो इंग्लिश का देख लेते हैं। सबसे पहले आपको ऊपर दिखाई देगा, जैसे ही आपको question paper मिलेगा उसमें आपको दिखाई देगा कि इस question paper में 20 क्वेश्चन होने वाले हैं और 11 इसमें पेजेस होने वाले हैं, ठीक है। उसके बाद आपको यहाँ पर रोल नंबर का स्पेस दिखाई दे रहा है, तो यहाँ पर आपको जो अपना रोल नंबर जो भी एडमिट कार्ड में आपका होगा वो आपको यहाँ पर फिल करना है। एंड then आपका कोड नंबर होता है, ठीक है। तो कोड नंबर सबका अलग-अलग होगा, set A, set B, C, D तक सेट होते हैं, आपको सेट दिए जाएंगे, ठीक है। तो सेट में क्या होता है, आपके जो क्वेश्चन होंगे वो थोड़े से चेंज हो जाते हैं, मतलब सीरियल वाइज वो चेंज हो जाते हैं, नंबर चेंज हो जाते हैं, पर क्वेश्चन वैसे ही रहते हैं, ठीक है। फिर उसके बाद इंग्लिश 202 सब्जेक्ट कोड लिखा हुआ है और नेक्स्ट आपका date and day of examination, तो यहाँ पर आप, आप अपनी डेट लिखोगे और जि-, जो भी दिन है एग्जामिनेशन का वो लिखोगे।
और फिर आपके इन्विजिलेटर्स के साइन आएंगे, यानी आपके जो दो टीचर्स हैं उनके साइन यहाँ पर होंगे इस question paper पर भी। इसके अलावा नीचे जनरल इंस्ट्रक्शंस दिए हुए हैं जो कि हम पढ़ के आपको बता देते हैं। सबसे पहले जैसे ही आपको अपना question paper मिले उसको अपना, उसमें अपना रोल नंबर ज़रूर लिख देना है पहले ही पेज पे, ठीक है, जो मैंने ऊपर आपको बता दिया। नेक्स्ट इसमें चीज़ें लिखी हुई है कि question paper को आपको जैसे ही आपके हाथ में आए अच्छे से वेरीफाई करना है, सारे पेजेस देखने हैं कि क्या इसमें जितने भी पेजेस हैं पूरे दस पेज हैं या नहीं है, ठीक है। तो वो सारे पेजेस आप देख लेंगे सही से प्रिंट हुआ है या नहीं हुआ है, क्योंकि आपको question paper चेक करने का, पढ़ने का भी टाइम दिया जाता है और उसके बाद आपको जो है आंसर शीट बाद में प्रोवाइड की जाती है। नेक्स्ट इसमें बात बताई हुई है कि कोई भी एक अल्टरनेटिव जो भी क्वेश्चन में दिया हुआ हो ए बी सी डी, उसमें से सिर्फ आपको एक ही ऑप्शन पर करेक्ट आंसर का टिक लगाना है, दो ऑप्शन आप चूज़ मत कीजिएगा। मतलब अगर कोई क्वेश्चन है जिसमें हमने ऑप्शन वाइज दिया हुआ है ए बी सी डी, तो आप ये करोगे कि ए पर गोला लगाना है। अगर आपको ए सही लगता है सिर्फ ए पर ही गोला लगाइएगा। कुछ बच्चे करते हैं कि उन्हें ए और बी में अगर कंफ्यूजन होती है तो वो दोनों पर गोला या दोनों पर टिक लगा देते हैं, तो आपको सिर्फ एक पर ही टिक लगाना है, दोनों पर नहीं लगाना, ठीक है, नहीं तो वो क्वेश्चन सही नहीं माना जाता। उसके बाद फोर्थ क्वेश्चन, फोर्थ इसमें इंस्ट्रक्शन बताई हुई है कि आपके जो क्वेश्चन है सारे, वो सारे ऑब्जेक्टिव टाइप के क्वेश्चन जो हैं आपको आंसर्स करने हैं सही समय पर, ठीक है। तो अब मैं आपको ये भी बताऊंगी कैसे आप अपनी टाइम लिमिट के हिसाब से सारा चीज़ों का आंसर आप कर सकते हो, ठीक है, कितनी टाइम आपको किस क्वेश्चन पे कितना टाइम लगाना है। नेक्स्ट इसमें बात बताई हुई है कि आंसर बुक पर आप अपना राइटिंग रोल नंबर कहीं भी, मतलब ऐसे वैसे कुछ भी चीज़ें राइटिंग रोल नंबर के अलावा और कोई चीज़ नहीं लिखोगे, क्योंकि वो एज अ चीटिंग मानी जाती है और फिर आपको डिस्क्वालीफाई भी किया जा सकता है आपके एग्ज़ाम से, ठीक है। तो इस बात का ध्यान रखिएगा, रोल नंबर वगैरह जो भी आपके जनरल इंस्ट्रक्शंस बताए गए हों उसके अलावा आप कोई भी चीज़ मत लिखिएगा, नहीं तो वो डिस्क्वालीफाई कर देते हैं। नेक्स्ट नेक्स्ट बात इसमें बताई हुई है question paper कोड यहाँ पर बता दिया गया है, ठीक है। हमने ये जनरल इंस्ट्रक्शन पढ़ लिए, आई होप आपको क्लियर हो गए हों। नेक्स्ट हमारी बात आ जाती है जो हमारा मेन पेपर है उसके बारे में, ठीक है। तो यहाँ पर इंग्लिश सेट ए 202 लिखा हुआ है। टाइम हमें तीन घंटे का दिया जाएगा, मैक्सिमम मार्क्स इसके 100, मतलब 100 नंबर का ये पेपर है जिसमें 70 मार्क्स हम आपके क्लियर करवा देंगे। चार सेक्शन है इसमें ए बी सी डी, ठीक है। तो पहला सेक्शन होता है रीडिंग सेक्शन जो कि आपका 15 नंबर का होता है, ठीक है। तो 15 में से हमें 15 नंबर पूरे कैसे लेने हैं चलिए जान लेते हैं। और सारे क्वेश्चन आपके कंपलसरी हैं, सारे आपको करने हैं, चॉइस भी दी जाती है इनमें। तो 15 नंबर का स्टार्ट करते हैं ये क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन आपका 15 नंबर में से 8 नंबर का होता है जो कि होता है आपका पैसेज के ऊपर, ठीक है। तो यहाँ पर हमें एक पैसेज दिया जाता है जिसमें हमारे 6 क्वेश्चन हमें जो है आंसर करने होते हैं। तो ये आपको पूरा पैसेज दिया गया है। अब इसकी एक मैं शॉर्ट ट्रिक आपको बता दूं तो आप सबसे पहले क्या करते हैं बच्चे, अपना जो ये पैसेज है उसको पढ़ने लग जाते हैं।
आपको पहले पैसेज नहीं पढ़ना, आपको पहले पढ़ने हैं अपने क्वेश्चंस। तो ये नीचे आपको जो क्वेश्चन दिखाई दे रहे हैं ये क्वेश्चन आपको पहले पढ़ने हैं। जैसे फर्स्ट क्वेश्चन है the three fish came to know of the fisherman's plan when, और इसमें सारे ऑप्शन, चार ऑप्शन जैसे मैंने पहले भी बताया चार ऑप्शन दिए हैं, तो आप दो पर टिक नहीं लगा सकते, किसी एक पर आपको टिक लगाना है। तो ये चारों ऑप्शन आपको ध्यान से पढ़ लेने हैं। ध्यान से पढ़ने के बाद आप पढ़ेंगे पैसेज की ओर, ठीक है। तो जैसे ही आप पैसेज की ओर बढ़ेंगे तो पूरा आप पढ़ लेंगे। तो उसमें हमसे पूछा गया था, आ, एक बार क्वेश्चन आपको दिखा देती हूँ। इसमें हमसे पूछा गया है जो तीन फिशें हैं, यानी जो तीन फिश हैं उन्हें फिशरमैन, फिशरमैन होता है मछुआरा, मछुआरा के प्लान के बारे में कैसे और कब पता चला। तो इसमें आंसर्स में हमारा ऑप्शन दिए हुए हैं, दे मेट द फिशरमैन, कि वो मछुआरों से मिली। बी है दे ओवर हर्ड, ओवर हर्ड हुआ होता है किसी की बात छुपके से सुन लेना। सी है इसमें द फिशरमैन टोल्ड देम, कि मछुआरे ने उन्हें खुद बताया, या फिर डी है द फिशरमैन कॉट देम, मतलब जो फिशरमैन है मछुआरे हैं उन्होंने उसे पकड़ लिया। तो इसका आंसर हम ढूंढने की कोशिश करते हैं। तो आप बढ़ेंगे पैसेज की ओर, आपको यहाँ से पढ़ना स्टार्ट कर देना है कि one afternoon some fisherman were passing by a pond, pond होता है तालाब, ठीक है, and found it full of fish. तो एक दोपहर को क्या हुआ, जो फिशरमैन है मछुआरे हैं वो एक तालाब के पास से गुजर रहे थे और वहाँ पे उन्हें बहुत सारी फिशेस दिखाई दी। Since they were already returning after catching fish fish they decided to come back the next morning. तो अब क्या हुआ कि उन्होंने बहुत सारे फ़िश पहले ही कैच कर ली थी, इसलिए उन्होंने डिसाइड किया कि हम अभी घर जाएंगे और कल सुबह मॉर्निंग में यहाँ पर आएंगे इन फिशेस को पकड़ने के लिए। तो इसमें क्या होता है फिर आगे बताते हैं कि the fish were swimming on the surface. क्या होता है कि तीन जो फ़िश होती हैं जिनकी हमें नीचे क्वेश्चन पूछा गया है वो स्विमिंग कर रही होती हैं तालाब के किनारे और वो उनकी बातें हर्ड, हर्ड मतलब सुन लेती हैं फिशरमैन की बातें जब वो अपने प्लान्स को डिस्कस कर रहे होते हैं। तो अब हमें आंसर कुछ कुछ पता चलने लगा है, हर्ड मतलब, और वहाँ पर दिया गया था कि ओवर हर्ड देयर प्लान्स, ठीक है। तो बी इसका हो जाएगा आंसर। तो आई होप इससे आपको समझ आ गया हो। नेक्स्ट इसमें ये यहाँ से हमारा एक नंबर पक्का हो गया। नेक्स्ट इसमें बातें बताई गई हैं second fish, the first fish was foolish, weak, coward या वाइज। तो इसमें से हमें ये अच्छे से पढ़ना है और फिर उसके बाद हमें ये पूरा जो इसमें चीज़ें पूछी गई हैं वो आपको कर देनी है आंसर। तो ये आप अच्छे से अगर पढ़ते हो तो आठ मार्क्स आपके पक्के हैं। बट मैं आपको सजेस्ट करती हूँ कि आप अपने जो ये क्वेश्चन दिए हुए हैं छः क्वेश्चन, वो आपको अच्छे से जो है पहले ही आप ये पढ़ लीजिए, फिर उसके बाद अपना पैसेज पर जाइएगा, ठीक है। ऐसे ही आपका सेकंड क्वेश्चन दिया हुआ है जो आपका सात नंबर का है, ठीक है। तो सात नंबर में आपका अगेन ये पैसेज दिया हुआ है, आपको अच्छे से ये पैसेज पढ़ना है।
ठीक है, ये पूरा पैसेज पहले पढ़ने से पहले आप क्या करोगे, अपने जो क्वेश्चन दिए हुए हैं वो आप अच्छे से पढ़ लेना, ठीक है। जितने भी चार क्वेश्चन के जितने भी चॉइसेस दी हैं वो पढ़ेंगे और फिर नीचे जितने भी क्वेश्चन दिए हैं वो सारे आप पढ़ लेंगे लेंगे और उसके बाद आप अपना पैसेज पर जब बढ़ेंगे तो आपको अपने क्वेश्चन के हिसाब से अपने आंसर्स मिलने लग जाएंगे। यहाँ से आपके पंद्रह नंबर पक्के रीडिंग सेक्शन से। अब बात आती है सेक्शन बी राइटिंग सेक्शन की, जो कि है आपका पच्चीस मार्क्स का। तो पच्चीस मार्क्स हमें पूरे के पूरे कैसे मिलेंगे वो मैं आपको बता देती हूँ। थर्ड क्वेश्चन है इसमें कि हमें एक टेलीफोन कन्वर्जेशन के ऊपर जो है एक राइटिंग मैसेज, ब्रीफ मैसेज लिखना है। ये आपका चार नंबर का होता है। अगर आप चाहते हैं कि मैं इस पर एक ब्रीफ अच्छे से वीडियो बनाऊं तो मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा, क्योंकि आपके कमेंट से मुझे बहुत ज़्यादा जो है एक मतलब नोटिफिकेशन जानकारी मिलती है कि मैं आपके जो जितने भी आगे आने वाले क्वेरीज हैं उनको सॉल्व कर पाती हूँ। तो कमेंट ज़रूर करिएगा। अब इसमें हमारा टेलीफोन कन्वर्जेशन बताया गया है कि आपको जो है श्यामा एक लड़की है, उसको अपने जो है फ्रेंड तरुणा से बात करनी है कि may I speak with Taruna. तो तरुणा की जगह उसका भाई अरुण फ़ोन उठाता है। वो कहता है कि I am afraid she is not at home, कि वो अभी घर पर नहीं है, वो अपनी आंट के घर पर गई हुई है। तो ये सारी चीज़ें आप ढंग से जब पढ़ोगे तो आपको सारी चीज़ें समझ में आने लग जाएंगी। तो इसमें क्या बोलता है, जो श्यामा है वो पूछती है कि वो घर कब आएगी। अरुण कहता है कि वो कल तक घर आ जाएगी। फिर श्यामा क्या बोलती है कि प्लीज़ इन्फॉर्म हर, कि इसको बता दीजिएगा कि हमारे स्कूल में inter school English play competition होने वाला है, जो कि आपका होगा पंद्रह अप्रैल को, और इसीलिए जो अरुण तरुणा है उसको वो रिहर्सल के लिए सैटरडे को टेन ए एम बुलाया गया है स्कूल में, तो उसको बता दीजिएगा। अरुण कहता है कि ठीक है, thanks Shyama, मैं उसके लिए एक मैसेज छोड़ दूंगा। तो अब आपको क्या बोला गया है कि आप अरुण हैं, तरुणा के भाई, और आपको एक ब्रीफ मैसेज लिखना है अपनी बहन के लिए कि उसे अपने जो रिहर्सल है वो कैसे अटेंड करनी है और क्या-क्या बात उसकी जो है उसकी फ्रेंड से हुई है श्यामा से। ये आपका चार मार्क्स का क्वेश्चन यहाँ से हो जाता है रेडी, ठीक है। तो पूरा आपको अच्छे से जो भी चीज़ें यहाँ पर दी हुई हैं अगर आप इन्हें पढ़ लेते हो और अच्छे से जब आप लिखने की कोशिश करोगे तो आप सब कुछ लिख पाएंगे, ठीक है। तो इस आंसर्स जो होते हैं आपके क्वेश्चन में ही होते हैं, तो क्वेश्चन बहुत अच्छे से आपको पढ़ना है, ठीक है। तो यहाँ पे हमें एक मैसेज लिखना है, वो मैसेज आप लिख देंगे। उसके बाद हमारे फोर्थ क्वेश्चन की ओर, ये भी हमारा ग्रामर से ही होता है। इसमें बेसिकली आपको लिखनी होती है रिपोर्ट, और रिपोर्ट आपको किस तरीके से लिखनी है वो अगर आप जानना चाहते हैं तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। एनीवेज हम क्वेश्चन देख लेते हैं क्या है हमारा। इसमें क्वेश्चन पूछा गया है कि जैसे आपको बोला गया है कि आप जयपुर में रहते हैं और आपका स्कूल में सेलिब्रेट हुआ है एनुअल डे, बीस तारीख इसकी डेट दे दी गई है।
तो जो चीफ मिनिस्टर या चीफ गेस्ट हैं वो हैं आपके well known writer Chetan Bhagat ji. वो आपके स्कूल में आए हुए हैं और उन्होंने प्रिंसिपल जो हैं उन्होंने एनुअल रिपोर्ट वगैरह, प्राइजेज़ वगैरह सारे सब कुछ डिस्ट्रीब्यूट करवाया एकेडमिक्स और स्पोर्ट्स के लिए। तो इस चीज़ को देखते हुए आपका यहाँ पर नाम दे दिया गया है यू आर अशोक बोल के, और यहाँ पर आपको रिपोर्ट लिखनी है अपने स्कूल में जो भी एनुअल डे सेलिब्रेशन हुआ है उसके बारे में। ये आपका सात नंबर का होता है, तो आप काफ़ी अच्छे से इसको लिख के आइएगा और मैं भी इस पर जल्दी ही वीडियो बनाने वाली हूँ जिसमें मैं आपको रिपोर्ट जो है अच्छे से दिखाने वाली हूँ। बेसिकली रिपोर्ट जो होती है वो पास्ट टेंस में बनती है, जिसमें हमें पास्ट में हुई सारी चीज़ों को एक तरह से दिखाना होता है, जो कि हमारी दे दी जाती है लोकल न्यूज़पेपर में पब्लिकेशन के लिए, ठीक है। तो इसीलिए ये जो सारी चीज़ें होंगी, जैसे आप बता सकते हैं कि हमारे स्कूल में एनुअल डे फंक्शन मनाया गया, किस तारीख को मनाया गया, कौन-कौन वहाँ पर उपस्थित थे और क्या-क्या हुआ वहाँ पर, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें इसमें लिखनी होती है। नेक्स्ट है आपका फाइव यानी फिफ्थ क्वेश्चन, जो कि है आपका, आपको लिखना है you are living in you live in in Shakarpur in Delhi, ठीक है। तो आप दिल्ली में रहते हो, जो कॉलोनी है आपकी वो इतनी क्लीन नहीं है, garbage is seen lying here and there, तो जो गार्बेज है, कूड़ा है, वो इधर उधर बिखरा रहता है, इसीलिए आपको लेटर लिखना है प्रेसिडेंट को, आपके जो रेजिडेंट्स वेलफेयर एसोसिएशन की जो प्रेसिडेंट हैं उनको आपको ये लेटर लिखना है। तो आपका ये जो लेटर होगा वो होगा सेवन मार्क्स का, ठीक है। तो इसमें आप लेटर में बताओगे कि आपको जो क्लीनलीनेस है वो कैसे आपकी कॉलोनी में नहीं है और क्या क्या आप उनको सजेशन दे सकते हो। और यहाँ पर आपको जो नाम दिया हुआ है आपको वही यूज़ करना होता है। तो यहाँ पर नाम दे दिया गया है रवीना, ठीक है। तो रवीना नाम आपको यूज़ करना है, अपना रियल नेम यूज़ नहीं करना है, इस बात का बिल्कुल ध्यान रखिएगा। Letters should cover the following points, तो आपका जो लेटर होगा उनमें ये पॉइंट्स भी आने चाहिए चारों, कि ओवरफ्लोइंग गार्बेज डम्प्स, यानी जो ज़्यादा जो कूड़ा होता है उनके डम्प्स बहुत ज़्यादा बन जाते हैं, dirty streets, markets and drains, और नाली वगैरह गलियाँ और जितनी भी मार्केट है वो भी गंदी ही रहती हैं। Steps R W A and resident should take, तो आर डब्ल्यू ए को क्या क्या स्टेप्स लेनी चाहिए इस चीज़ की ओर। रेफर टू स्वच्छ भारत, और स्वच्छ भारत को भी हमें दिखाना चाहिए। तो आप इसमें बता सकते हैं कि क्या क्या चीज़ें आप करेंगे और क्या क्या चीज़ें रेजिडेंट वेलफेयर एसोसिएशन वाले कर सकते हैं आपकी जो कॉलोनी है उसमें क्लीनलीनेस के लिए। तो अगर आप चाहते हैं कि इस चीज़ को मैं बहुत अच्छे से लेटर को आपको बहुत अच्छे से समझाने वाली हूँ, तो प्लीज़ चैनल से जल्दी से जुड़ जाइए। अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है जल्दी से सब्सक्राइब कर दो, बेल आइकॉन को प्रेस कर दो, क्योंकि आगे आने वाली वीडियोज़ आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होने वाली है, ठीक है। तो ये सेवन मार्क्स का आपका जो लेटर है वो आपको सेवन में से सेवन दिलवा सकता है। जितने भी पॉइंट्स यहाँ पर दिए हुए हैं वो सभी आपको एक तरीके से कवर कर लेने हैं। ठीक है, ये सारे पॉइंट्स आपको कवर करके लेटर लिखना है। नेक्स्ट हमारी बात आ जाती है सिक्स नंबर का। ये मैं सारा ग्रामर पोर्शन दिखा रही हूँ कैसे आप अच्छे मार्क्स ला सकते हैं सिर्फ ग्रामर पोर्शन से। सिक्स क्वेश्चन है हमारा, हमें लिखना है एक पैराग्राफ किस किस चीज़ के ऊपर हंड्रेड वर्ड्स में, और एक कोई हमारे पास ये जो तीन टॉपिक्स दिए हुए हैं इनमें से किसी एक पर लिखना है, तीनों पे नहीं लिखना है। सेवन मार्क्स का अगेन ये भी क्वेश्चन हो जाता है। जैसे पहला मैं आपको समझा देती हूँ, you visited a shopping mall या shopping complex busy market with your friends. तो आप किसी शॉपिंग मॉल या शॉपिंग कॉम्प्लेक्स जो होता है वहाँ पर अपने फ्रेंड्स के साथ गए हुए हैं। It was new year's day, और ये आपका जो नव वर्ष होता है, न्यू ईयर होता है, वो दिन था। And the shops were beautifully decorated, तो जो शॉप्स थी वो बहुत अच्छी तरीके से डेकोरेट हो रखी थी। इसके ऊपर आपको एक पैराग्राफ लिखना है, दैट्स सो सिंपल. ठीक है, तो आप इसको कैसे भी करके मतलब एक पैराग्राफ बना के लिख सकते हैं। आपके माइंड में जो भी आए, मैं आपको बिल्कुल सजेस्ट करूँगी, बिल्कुल कोई क्वेश्चन आपको नहीं छोड़ना है, जो माइंड में आ रहा है वो लिखिए, क्योंकि अगर सात मार्क्स का है तो आपको पाँच मार्क्स ज़रूर मिलेंगे अगर आप कुछ लिखते हैं तो। ठीक है, तो ये इस तरीके से आपको जो है पैराग्राफ मिल जाता है सिक्स क्वेश्चन में। उसके बाद हमारा स्टार्ट होता है मेन ग्रामर का पोर्शन। ठीक है, तो सेक्शन डी है हमारा तीस नंबर का, ये भी हमारा होता है। तो इसमें क्या-क्या होता है सेवेंथ देख लेते हैं। क्वेश्चन में सेवन्थ है में है हमें बताया गया है कि रीड द फॉलोइंग पैराग्राफ, ये है आपका तीन नंबर का। तो ग्रामर पोर्शन जिस जो होता है वो काफ़ी ज़्यादा आपके लिए हेल्पफुल होता है पासिंग मार्क्स लाने के लिए। Rewrite the paragraph by filling in the blanks the first sentence of the report is given by you for as an example. ठीक है, तो यहाँ पर रिपोर्ट हमें दे रखी है। अगर आप ऊपर क्वेश्चन में देखेंगे, अगर आपको रिपोर्ट लिखनी नहीं आ रही है तो आप यहाँ से भी देखकर अपनी रिपोर्ट लिख सकती हैं। तो ए पार्ट में हमें रिपोर्ट दी हुई है, ये पूरी रिपोर्ट आपको देखनी है, अच्छे से पढ़नी है और उसके बाद आप ये पोर्शन फिल अप करेंगे। तो पहले देख लेते हैं report. Whenever you face hurdles in your path और you face difficult problems, look for God's help. जब भी आप अपने जो रास्ता है उसमें कोई भी तकलीफ़ या कोई भी परेशानी ढूंढते हैं, पाते हैं, तो आपको भगवान की मदद लेनी चाहिए। टू क्रॉस द हर्डल्स, जो भी आपके जो रास्ते हैं उसमें कोई भी रुकावट आ रही है, यू नीड इनर स्ट्रेंथ, तो आपको उससे निपटने के लिए अंदर की जो शक्ति होती है वो भी चाहिए होती है। You can get this strength by appealing to God for his help. और आपकी ये स्ट्रेंथ कहाँ से मिलती है? जब आप भगवान के पास हेल्प मांगते हो तब। You must ask him to give you strength. After that you must make efforts to overcome your fears. तो भगवान से आप सिर्फ मदद मांग सकते हैं, बाकी सब कुछ आपको अपने जो फियर हैं, अपने जो डर हैं, उससे बाहर निकलना आपके बस में है। ठीक है, तो यहाँ पर हमें ये रिपोर्ट के टाइप पे हमें ये दे दिए गए हैं, फिल इन द ब्लैंक्स करने हैं। Whenever you face hurdles in your path और difficult problem faced by you, For look for God's help. अब इसमें करना क्या है, काफ़ी ज़्यादा इजी है, देख लीजिए। देखिए तो यहाँ पर हमें डिफ़िकल्ट तक दे दिया गया है, डिफ़िकल्ट हमारा ये रहा, ठीक है। उसके बाद क्या क्या चीज़ें लिखनी है, problem, problem are faced by you, तो ये चीज़ हमें यहाँ पर लिखनी थी। तो फिर प्रॉब्लम जो भी आप फेस करते हैं वो हमें यहाँ पर लिखना था, ठीक है। उसके बाद है next inner strength dash of life. तो यहाँ पर देखिए आप किसके किसके लिए चाहिए, to cross the hurdles of life, ठीक है। तो इनर स्ट्रेंथ किसके लिए चाहिए, to cross the hurdles of life. तो ये जो होता है आपको उलट पलट के दे देंगे, लेकिन आपको लिखना बिल्कुल सोच समझ कर है। नेक्स्ट में भी आपको देखिए ये इस तरीके से तीन मार्क्स का दे दिया गया है। रीराइट द फॉलोइंग पेयर। अब रीराइटिंग बहुत ज़्यादा आती है, आपको जो है रीराइट करना होता है सेंटेंसेस को। जैसे कि एग्जाम्पल के तौर पर हमें दिया हुआ है, I could do well in my examination, my mother guided me. तो अब इसमें हमें इनको जोड़ के लिखना है। जैसे लिख दिया है I could do well in my examination because, क्योंकि मेरी मदर में माई मदर गाइडेड मी, मेरी मॉम ने मुझे गाइड किया था। वैसे ही हमें सेकंड पार्ट से एग्जाम्पल के तौर पे हमें दे दिया गया है, सेकंड पार्ट से हमें खुद करना है। तो फर्स्ट पार्ट देख लेते हैं। I set off on a trip to Manali, my summer vacation started. जैसे हमें ये जो ऑप्शन है यही फिलअप करके पूरी एक सेंटेंस बनानी है। I set off on a trip to Manali, my summer vacation started. तो जैसे ही मेरी summer vacation, as soon as my summer vacation started, जैसे ही मेरी समर वेकेशन स्टार्ट हुई तो मैंने एक ट्रिप मनाली के लिए प्लान कर ली। We are planning to a trip to Kerala, we will go to meet our relatives. We are planning to a trip to Kerala in order to we will go to meet our relatives, ठीक है। तो इस तरीके से ये आपका बन जाएगा। उसके बाद आपका आता है एट्थ क्वेश्चन, जिसमें आपको करने होते हैं आर्टिकल्स फिल्स, ठीक है। तो आर्टिकल्स क्या होते हैं, ए एन द, या फिर आपको करेक्ट वन जो आपको ये ऑप्शन दिए हुए हुए हैं उनमें से आपको ये फिल इन द ब्लैंक्स भरने होते हैं। और ये है आपका छः मार्क्स का क्वेश्चन। तो छः मार्क्स बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ये आपको किसी भी हाल में लेने हैं, ठीक है। इस तरीके से ये क्वेश्चन आ जाता है। उसके बाद है नाइन्थ क्वेश्चन, ये होता है आपका डायलॉग के ऊपर, ठीक है। डायलॉग राइटिंग करनी होती है। जैसे रीना ने बताया कि मेरी मदर का बर्थडे है एटीन सितंबर, तो अनिला क्या पूछेगी उससे, how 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 will you celebrate, ऐसे ही पूछेगी ना, हाउ विल यू सेलिब्रेट, कैसे आप सेलिब्रेट करोगे। तो ये आपको लिखना होता है डायलॉग राइटिंग में। और उसके बाद रीना क्या बोलेगी, I am planning to take her out of for a movie, मैं सोच रही हूँ कि मैं उनको मूवी दिखाने ले जाऊँ। तो अनिला क्या पूछेगी, कौन सी मूवी, तो विच मूवी, है ना।
which movie, या फिर आप यहाँ भी देख सकते हैं कि यहाँ पे आपको मूवी दिखाई दे रहा है, ठीक है, तो वही आप नीचे लिख दीजिए। उसके बाद रीना पूछती है, रीना बोलती है I will take her to see the movie PK, तो मैं उनको पीके मूवी दिखाने के लिए ले जाऊंगी। अनिला क्या पूछेगी फिर, कौन कौन जाएगा तुम्हारे साथ? तो रीना का आंसर एक बार देख लेते हैं, my father and sisters will also go with us. तो वो क्या पूछेगी, who will go with, who will go with you, ठीक है, तो ये आ जाएगा इसका आंसर में। ये होता है आपका तीन मार्क्स का, ठीक है, ध्यान से आप कर सकते हैं। टेंथ क्वेश्चन हमारा है कि कंप्लीट द फॉलोइंग डायलॉग। अब ये भी डायलॉग राइटिंग ही है जिसमें कि आपको जो एग्जाम्पल के तौर पर वी मस्ट, तो ये होता है आपका तीन मार्क्स का। इसके बाद हमारा आ जाता है इलेवेंथ क्वेश्चन। इलेवेंथ क्वेश्चन है हमारा अगेन रिपोर्ट को लेकर, ठीक है, तो कंप्लीट करनी है हमें ये रिपोर्ट। ये पूरा हमारे पास एक डायलॉग दिखा दिया गया है, छः मार्क्स का एक क्वेश्चन है, रिपोर्ट हमें इसमें से तैयार करनी है। तो ये पूरी रिपोर्ट आपको जो है इन डायलॉग्स को पढ़कर लिखनी होती है, जो कि आपकी पैसिव वॉइस के ऊपर होती है, ठीक है। तो पैसिव वॉइस आपको नहीं पता तो कमेंट करके मुझे बताइएगा, I will love to make the video on it. Twelfth question grammar portion का लास्ट क्वेश्चन है, ये होता है आपका छः नंबर का। The boys were playing cricket, तो इसमें क्या करना होता है, आपको करेक्ट फॉर्म ऑफ वर्ब लिखनी होती है। अगर आपने पढ़ा हो तो जैसे कि सी सॉ सी, ठीक है, तो ये होता है एक वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, वर्ब की सेकंड फॉर्म, वर्ब की थर्ड फॉर्म। तो वो जो तीनों फॉर्म होती हैं वो फॉर्म आपको यहाँ पर लिखनी होती है। जैसे पढ़ के देख लेते हैं, the boys were playing cricket, Kirat ball, Ramu hit the ball hard, it dash into the sky. तो फ्लाई दिया हुआ है, it flew into the sky. अब ये क्यों आया, क्योंकि ये होती है फ्लाई की सेकंड फॉर्म, तो यहाँ पर आ जाएगी सेकंड फॉर्म, वो आपको देखकर लिखनी होती है, ठीक है। तो अगर आपको वर्ब पता होंगी तो आप ये आसानी से कर सकते हैं। नेक्स्ट हमारा आता है सेक्शन डी, जो होता है लिटरेचर। अब लिटरेचर क्या होता है, मार्क्स इसके थर्टी। लिटरेचर माने आपकी बुक्स से ये आते हैं। अब आप देख सकते हो बुक से ये आते हैं, ऊपर के जितने भी करे वो सारा ग्रामर पोर्शन होता है, ठीक है। तो बुक से हमारे सिर्फ तीस मार्क्स का आता है और बाकी बचा हुआ सेवेंटी मार्क्स का जितना हमने आता है पेपर, ठीक है, तो वो सेवेंटी मार्क्स का आता है जो हमने अच्छी तरह से देख लिया कैसे आपको सेवेंटी मार्क्स आप ला सकते हैं। और अगर आप चाहते हैं मैं ब्रीफ बनाऊं तो कमेंट मुझे ज़रूर करिएगा, बिल्कुल भूलिएगा मत कमेंट करना। सेक्शन डी पार्ट में आप देख सकते हैं ये सारा जो भी है, ठीक है, तीस मार्क्स का पूरा नीचे तक ये पूरा आपका आता है बुक्स में से। तो बुक में अगर आपने लेसन्स पढ़े होंगे, जो पोएम्स आती हैं वो पढ़ी होंगी, तो आप इनका आंसर जो है आसानी से दे सकते हैं, ठीक है। तो ये पूरा पोर्शन आपको करना होता है बुक में से। आई होप आपको ये वीडियो समझ में आ गई हो। और जैसे ही आपका जो सेवेंटी मार्क्स हैं आप कैसे ला सकते हैं इंग्लिश के पेपर में, बेसिकली ये हिन-, जो ट्वेल्थ वाले बच्चे हैं वो भी ऐसे ही करेंगे और जो टेंथ वाले बच्चे हैं वो भी ऐसे ही अपने इंग्लिश का पेपर सॉल्व करेंगे, तो ऐसे आपके बहुत अच्छे मार्क्स आ सकते हैं। अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर करिएगा, शेयर ज़रूर कर दीजिएगा अपने सभी साथियों के साथ, and don't forget to subscribe the channel, और साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा। Thanks for watching.